वैसे तो मैं easter eggs वगैरह के ऊपर वीडियोस नहीं बनाता but She Hulk episode 5 Easter egg से भरा हुआ था। <clears throat> ईस्टर एग से भरा हुआ था और स्टोरी कुछ खास थी नहीं। अब यहाँ पर ईस्टर एग नाम सुन के ये मत समझ लेना कि मैं किसी ईस्टर नाम के पक्षी के अंडे के बारे में बताऊंगा। सो अकॉर्डिंग टू XplainR यहाँ पर बहुत सारे movies, web series and even games पे कुछ hidden details दिया रहता है जो एक तरह से कुछ दूसरे चीज़ों को रिप्रेजेंट करती है इनडायरेक्टली, उनको Easter Ande कहा जाता है। Subscribe for more information. तो आज के इस वीडियो पे मैं आपको सात ऐसे easter eggs बताने वाला हूँ जो हमें She Hulk episode 5 पे दिखाया जाता है। First Easter egg, She Hulk का नाम असल में ट्रेडमार्क के रीजन से ही बनाया जाता है, क्योंकि 1980s में सीबीसी पर the Incredible Hulk TV show का सक्सेस ने मार्वल कॉमिक्स को चिंतित कर दिया था। चिंतित कि अगर सीबीसी वालों ने खुद का she Hulk का शो बना लिया तो हमारे तो एल लग जाएंगे। तो इसीलिए मार्वल कॉमिक्स वालों ने she Hulk नाम को ट्रेडमार्क करवा लिया। और कहीं ना कहीं एबीसी वालों का प्लान था the incredible Hulk का फीमेल वर्जन वाला शो लॉन्च करने का, क्योंकि ट्रेडमार्क करवाने के बाद ही एबीसी वालों ने the bionic women नाम का टीवी शो लॉन्च किया था, जो एक स्पिन ऑफ था the six million dollar man का। और क्या आपको पता है ये जो कैप्टन मार्वल नाम है वो मार्वल वालों का था नहीं, वो पहले फॉसेट कॉमिक वालों ने बनाया था, जिसका ट्रेडमार्क सिक्सटीज पे एक्सपायर हो गया था। और बाद में मार्वल कॉमिक्स ने कैप्टन मार्वल नाम का राइट को सिक्योर करने के लिए हर दो साल में एक कैप्टन मार्वल नाम का कॉमिक्स को पब्लिश करना पड़ता था उन्हें। तो current Captain Marvel Carol Danvers ही है, बट पहले ये नाम डीसी के सुपर हीरो शज़ाम का था। और देखो यार, हद तो तब लेट एटीज पे पार हो जाती है जब मार्वल वालों ने और डीसी वालों ने सुपर हीरो नाम तक को ट्रेडमार्क करवा लिया था, जिससे अभी तक कोई भी सुपर हीरो वर्ड को लीगली यूज नहीं कर सकता। और शायद इसीलिए हमें दूसरे शोज पे supes, meta humans, super powered peoples, blah blah word को यूज करते हुए दिखाया जाता है। सेकेंड ईस्टर एग, तो पग जब निक्की को अपना ट्रिप ब्रोकर का नाम एलांजो बताता है तो ये प्रोबेबली मार्वल स्टूडियोज की physical post production, VFX and animation की प्रेसिडेंट विक्टोरिया एलांजो का इनडायरेक्ट रेफरेंस हो सकता है, या फिर मार्वल कॉमिक्स का ex former editor in chief Alex Alonso का भी रेफरेंस हो सकता है। थर्ड ईस्टर एग, तो इस वाले एपिसोड पे हमें लूक नाम का सुपर हीरो फैशन डिजाइनर दिखाया जाता है, जो मुझे बहुत हद तक the Incredibles पे famous fashion designer Edna Mode का तरह लगता है, या फिर आप लोग कह सकते हो उससे इंस्पायर है। और देखो हो भी क्यों ना, क्योंकि मार्वल स्टूडियोज और the Incredibles दोनों ही डिज्नी को बिलोंग करते हैं। फोर्थ ईस्टर एग, तो एक और सीन पे जब ल्यूक इस ब्लैक सूट को टच कर रहा होता है तो इस शॉट को बहुत ही ज्यादा डिटेल में दिखाया जाता है, जो मुझे लगता है कि इनडायरेक्टली मजाक उड़ाया जा रहा है बैटमैन फॉरएवर मूवी का बैटमैन का इस कॉस्ट्यूम का, क्योंकि देखो दोनों ही कॉस्ट्यूम बहुत हद तक सेम लगते हैं एंड यहाँ पर इन दोनों ही कॉस्ट्यूम पे निपल्स को बहुत ज्यादा हाईलाइट किया गया है। और एक टाइम ये बैटमैन का ये जो सूट है वो मीम मटेरियल बन चुका था। फिफ्थ ईस्टर एग, तो इस वाले एपिसोड पे हमें डेयर डेविल तो नहीं बट डेयर डेविल का जो हेलमेट रहता है वो टीज किया जाता है। बट क्या आपने उसी के पीछे डेयर डेविल का जो फुल सूट उसको नोटिस किया था? सब्सक्राइब बटन पे उंगली रख के कसम खा के बताओ कि आपने नोटिस किया था कि नहीं। तो देखो, जो भी हो, पहले वाला जो डेयर डेविल का सूट था वो पहले रेड कलर का था, बट अभी वो येलो कर दिया गया है, जो कॉमिक बुक एक्यूरेट भी है। और इससे ये भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली पता चलता है कि आने वाला डेयर डेविल रिबॉर्न सीरीज है वो फुल टू रिबूट होने वाला है। मतलब कि नेटफ्लिक्स वाला और उससे पहले जितने भी मूवीज थे डेयर डेविल्स का, वो अब एमसीयू के साथ कुछ भी कनेक्शन बिल्ड नहीं करता। सिक्स्थ ईस्टर एग, तो इस वाले एपिसोड पे हमें शर्क का भी रेफरेंस देखने को मिलता है। यहाँ पर होता ऐसा है कि जब टाइटेनिया और जेन का केस कोर्ट पे स्टार्ट होता है तो उसी वक्त टाइटेनिया जेन को श्रक कह के टीज कर देती है, जो मेरे हिसाब से ठीक ही वो करती है, क्योंकि यहाँ पर She Hulk का जो वीएफएक्स है वो बहुत ज्यादा कार्टून जैसा फील होता है। और इवन रियलिटी में बहुत लोग सोशल मीडिया में मीम बना के She Hulk को श्रेक के साथ कंपेयर भी कर रहे हैं, जो लिटरली बहुत ज्यादा फनी है। आप लोग यहाँ पर स्क्रीन पे देख सकते हो। हाँ, बट इस वाले एपिसोड को देख के और एपिसोड थ्री को देख के इतना तो हमें प्रूफ मिल जाता है कि मार्वल सब कुछ देख रहा है। सेवेंथ ईस्टर एग, और सबसे बड़ा ईस्टर एग हमें इस एपिसोड के क्रेडिट सीन पे दिखाया जाता है, जो एक ड्राइंग रहती है पग और निक्की की, और भाई उसके पीछे लिटरली जन्नत रहता है सुपर हीरो शूज कलेक्शन का। तो उस शूज कलेक्शन पे हमें Deadpool, the Thing, Nova, Cyclops, Green Goblin, Namor, Ghost Rider, Hawkeye, Spiderman, Moon Knight, Captain America या फिर America Chavez, Silver Surfer, Miss Marvel, Man Thing, इन सभी के सुपर हीरो डिजाइन शूज को दिखाया जाता है। मतलब इससे हमें ये पता चलता है कि ये सभी कैरेक्टर मार्वल में पहले से एग्जिस्ट करते हैं, बस उनके ऊपर एक सेपरेट मूवी या फिर उनको पहले हाईलाइट नहीं किया गया था, क्योंकि पहले उन कैरेक्टर्स का राइट मार्वल के पास था नहीं। तो इतने ही Easter Ande मुझे दिखाई दिए इस वाले एपिसोड पे। अगर कुछ छूट गया होगा तो आप कमेंट करके जरूर से मुझे बता सकते हो। और देखो सच्ची में इस एपिसोड पे ईस्टर अंडों को छोड़कर कुछ ज्यादा था नहीं, बट तब भी पांच एपिसोड हम लोगों ने देख लिया, बस बचा हुआ है और चार एपिसोड, और वो चार एपिसोड भी हम लोग देख ही लेंगे, क्योंकि देखो शायद में भी कुछ अच्छा देखने को मिल जाए। तो हमारा जो नेक्स्ट सिक्स्थ एपिसोड है वो आएगा बाईस सितंबर को। तब तक के लिए आप लोग मेरे इन दोनों वीडियोस को देख सकते हो, सौ बार, दो सौ बार, तीन सौ बार, जब तक मेरे वॉच टाइम कंप्लीट ना हो जाए। और इसी तरह मूवीज का अंडे का फंडा पता करना है तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस कर देना।